Hello students, today we are going to learn NCRT solutions for class 6, subject English, unit 5, okay. The lesson name is a different kinds of school, okay. The question number first, first is given, put these sentences from the story in the right order and write them out in the paragraph, don't refer to the next, okay. आपको क्या करने हैं, जो sentences ये लिखे गए हैं, इसको राइट ओर में आपको लिखने हैं, okay. The solution is here, okay. राइट ओर आप देख सकते हैं. First, let's go for a little walk. Second, only you must tell me about things, okay. Third, I shall be so glad when today is over, okay. Fourth, the other bad boys can't be hop as bad as his, okay. Fifth, having a leg tied up and hoping about on a crutch is almost fun, I guess. Sixth, I don't think I will mind being diffed for a day, at least not much, okay. Now, seventh is, but being blind is so frightening, okay. This was the right order, okay. ये ये राइट ओर था, जो कि सिरियर ली ये लिखा गया है, okay. You can also write you in your notebook. The question number one. Why do you think the writer visited Miss Beam's school? अब किस तरह सोचते हैं, कि जो राइटर था, वो Miss Beam's school को क्या हुआ? देखा, the writer had heard a lot of praise about the unique teaching method. Miss Beam's school. एक जो Miss Beam's school था, एक राइटर था, उसने इस इस स्कूल के बाले में काफी उनिक teaching method सुना था, okay. इसलिए वह उसी स्कूल को देखने आया या उसी स्कूल को जाचने आया है और वह अपना परस्नल एक्स्पीरियंस फिल किया उसी निव मेथड को अजमा के किस तरह से उसी स्कूल में पढ़ाया जा रहा है वह कौन सा गेम है वह कौन सा खेल है जो हार एक बच्चे को अपनी स्कूल में खेलना पड़ता था आंसर इन मिस बीम स्कूल एवरी चाल्ड है तो प्ले रोल आफ बिंग ब्लाइट मिस जो मिस बीम स्कूल था हर एक बच्चे को एक अंधा होकर खेलना पड़ता था वह एक तरह का खेल था जो आपको जूटे मुठे एक अंधा बनना पड़ता था ओके और डिफ डिफ मिस बहरा बहरा भी बनना पड़ता था ओके मूट इंजर्ट और लैंग फोर पार्टिकुलर देंस ओके दिस वास लाइक गेम दर दे हाई तो प्ले आंड फोर में की पार्ट आप देर ट्रेनिंग ओके और इस तरह को वह गेम थे इसका यूज करके वह एक स्पेसल तरह का ट्र प्ले द लाइन फिश्च दे वास द्या पार्टिस था अपला दे वास दिन ज्यादा हट होता था ओके दा आंसर इस तर्ब एव चाट हाई व्लाइंग ए ओके वह आंधा बनने का खेल था वह काफि कठीं था हर एक खेल देक कि कि उनको एक अधे परसन या अंधिय आदमी के तरह उनको एक्ट करना परता था विदाउट पीपिंग फ्रम देर बाइंड फॉल्स बीना जो ब्लाइंड फॉल्स जो बाहने हुए रहते थे उनके आँखों को पट्टी को बीना हटाए हुए उनको क्या करना परता था एक अंध्य की आधम नहीं दिखाई दिये रहा है ओके कोटिंग फॉर्स ऑप्रफेशल यह मेंसल अपर्फेल देना परता था आफ मिसफारचून का परस्स टेस्ट देना परता था क। इसलिए वो कर वा अगर इस तरह के आक्ट करेंगे डिस अबिलिटी कि टे आक्ट करेंगे तो वा दूसर की दुख को असानी से समझ सकते हैं ओके दिस ट्रेनिंग प्रिपेर दे स्ट्रेंट्स टू बीकम गूड और रिस्पॉंसिबल हुमन दूस यह जो ट्रेनिंग था यह स्ट्रेंट को इसलिए दिया जाता था कि वो अपने लाइट में एक जीमदार इंसान बन सके और एक अच्छ स्क्राइब मैं चैनल थैक यह सो मुच